के ऐसे साथी हैं देश के कोने कोने में हो रहे जल
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रेडियो कार्यक्रम मन की बात के ताज़ा एपिसोड में मध्य प्रदेश में छतरपुर ज़िले के एक महिला स्वयं सहायता समूह के काम का ज़िक्र किया।
कारण ये है, चकोर पक्षी की तरह देश की उपलब्धि। मन की बात की ये पूरी प्रक्रिया मेरे लिए ऐसी है।
प्रधानमंत्री इस कार्यक्रम में सामाजिक मुद्दों पर बात करते हैं और देश के अलग अलग हिस्सों में लोगों के सकारात्मक काम सामने लाते हैं।
मध्य प्रदेश के छतरपुर में भी महिलाओं का प्रयास बहुत सराहनीय है। यहाँ के खौप गाँव का बड़ा तालाब जब सूखने लगा तो महिलाओं ने इसे पुनर्जीवित करने का बीड़ा उठाया। हरी बगिया स्वयं सहायता समूह की इन महिलाओं ने तालाब से बड़ी मात्रा में गाद निकाली। तालाब से जो गाद निकली उसका उपयोग उन्होंने बंजर जमीन पर फ्रूट फॉरेस्ट तैयार करने के लिए किया। इन महिलाओं की मेहनत से न सिर्फ तालाब में खूब पानी भर गया बल्कि फसलों की उपज भी काफी बढ़ी है।
महिलाओं के स्वयं सहायता समूह ने छतरपुर के खोम्प गाँव में बंजर ज़मीन को हरा भरा बना दिया। अब वहाँ गाँव की महिलाएँ फल और सब्ज़ियाँ उगाती हैं।
यहाँ पे बंजर ज़मीन थी। यहाँ पे हम लोगों ने मतलब यहाँ की तालाब की मिट्टी खोद खोद के यहाँ पे डाली है, गैते फाड़ों से खोदी है। उसके बाद में हम लोगों ने फल ये पौधे रोपण करवाए। वृक्षारोपण के बाद में हम लोगों ने इसकी साफ़ सफ़ाई भी करते हैं। उसमें सब्ज़ी भी बीच बीच में हम लोग लगाते हैं। और जो भी हमारी अब गरीबी थी, वो गरीबी हम लोगों की हटने वाली है।
और जो नरेंद्र मोदी ने मन की बात कही, आज मैं उससे बहुत खुशी मिल रही है कि हम मतलब देश में पहुँच के मतलब जो हमको कोई नहीं जानता था, वो वहाँ हम लोगों को सब कोई जानने लगा। इस प्रकार जैसे सी ओ मैडम ने तालाब खुदवाया तो हम लोगों ने मिट्टी यहाँ पर डलवाई, फिर हम लोगों को वृक्ष पौधे भी लगवाए। इस प्रकार हमको ढाई साल हो गया लगभग लगभग।
कितना समय लग गया आप लोगों को?
छतरपुर की बीजेपी विधायक और डीएम ने भी हरी बगिया महिला स्वयं सहायता समूह के काम की तारीफ़ की। उन्होंने महिलाओं की कोशिशों की ओर ध्यान आकर्षित करने के लिए प्रधानमंत्री को धन्यवाद दिया।
यहाँ पर हरी बगिया समूह की बहनों ने कमाल करके दिखाया है और माननीय प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने मन की बात में इसका जिक्र किया है। ये हम लोगों को बहुत बड़े गौरव की बात है। शासन के विभिन्न मदों के माध्यम से नीति आयोग, हमारा अटल भूजल और नरेगा के माध्यम से यहाँ पर जो बंजर ज़मीन थी इसको उपजाऊ बनाई गई।
शासन की हमेशा से मंशा रहती है कि विभिन्न योजनाओं के कन्वर्जन से एक अच्छा प्रोजेक्ट डेवलप करा जाए, जिसका पूरा उदाहरण इस पंचायत में दिखाई पड़ता है। जैसा कि इसकी रूपरेखा इस प्रकार है कि पहले यहाँ पे अतिक्रमण था, उसके बाद यहाँ पे लीडरशिप ली गई, उसमें सबसे पहले उस अतिक्रमण को हटाया गया। उसके बाद इस अतिक्रमण को हटाने के बाद वहाँ पे नीति आयोग के माध्यम से गाद निकालने का काम किया गया, जो चंदेलकालीन तालाब है। उस गाद निकालने के बाद जो बंजर ज़मीन थी उस पर वृक्षारोपण किया गया नरेगा के फंड की मदद से, और सिंचाई के लिए अटल भूजल योजना के माध्यम से सिंचाई की।
जिला प्रशासन ने कहा कि वो स्वयं सहायता समूह के उगाए फलों और सब्जियों की मार्केटिंग में मदद करेगा। इससे बंजर जमीन को हरा भरा बनाने वालों की आमदनी बढ़ेगी और वे आत्मनिर्भर हो सकेंगी।